हेलो दोस्तों, welcome to Shiv Shanti classes. Shiv Shanti classes में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम अध्याय सेवन त्रिभुज का हमारा पार्ट नंबर ट्वेल्व वीडियो है। इस वीडियो में हम Exercise 7.1 के Question नंबर सेवन अच्छे से कंप्लीट करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले उम्मीद करते हैं आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, ज़बरदस्त होंगे और इस वीडियो को लाइक कर दिए होंगे। और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उम्मीद करते हैं आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिए होंगे। ठीक, यहाँ पे सब्सक्राइब बटन दिया होगा, सब्सक्राइब लिखा होगा, वहाँ पे आप सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके बाद बेल आइकन आएगा तो बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। इसका कोई चार्ज नहीं है, कोई पैसा नहीं है। बस इसका मतलब ये है कि आप हमारे इस शिव शांति फैमिली से, Shiv Shanti Classes फैमिली से जुड़ चुके हैं। आपका हर एक डाउट लिया जाएगा, हर एक प्रॉब्लम सॉल्व किया जाएगा, उसका कोई चार्ज नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट हर प्रकार की समस्याओं का समाधान आपका किया जाएगा। ठीक, तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। ठीक, तो चलिए क्वेश्चन की ओर प्रस्थान करते हैं। तो ये रहा हमारा Question नंबर सेवन। तो पढ़ते हैं Question नंबर सेवन क्या कह रहा है। ए बी एक रेखाखंड है, अर्थात लाइन सेगमेंट है। कौन? ए बी। ये हमारा रहा है ए बी। ठीक, क्या ए बी। अब क्या बोल रहा है कि और पी जिसका मध्य बिंदु है, पी हमारा एक मध्य बिंदु है, मध्य बिंदु अर्थात ये वाला साइड इस वाले साइड के बराबर हो जाएगा, अर्थात ए पी बराबर हो जाएगा बी पी के। ठीक, ये इस, इस लाइन का मतलब हो गया। उसके बाद डी और ई रेखाखंड, डी और ई रेखाखंड ए बी के एक ही ओर स्थित है, अर्थात ए बी के एक ही ओर स्थित है, अर्थात दोनों ऊपर ही हैं, इसका मतलब ये हो गया। ठीक, अर्थात कोई एक ऊपर एक नीचे नहीं है, दोनों एक ही साइड है, डी और ई। अब क्या बोल रहा है आगे कि इस प्रकार है कि angle B A D, angle B A D ये वाला एंगल और angle A B E, angle A B E ये वाला एंगल, ये एंगल आपस में क्या है, बराबर हैं। और angle E P A, angle E P A ये वाला एंगल और angle D P B, D P B ये वाला एंगल, ये दोनों आपस में बराबर हैं। अर्थात ये एंगल बराबर मिल गए, ये एंगल बराबर मिल गए और ये साइड बराबर मिल गया। इतना चीजें हमारे पास गिवन है। बट हमें बस प्रूफ क्या करना है कि triangle D A P, triangle D D A P ये वाला ट्रायंगल इस वाले triangle E B P, E B P इस वाले ट्रायंगल को आपस में सर्वांगसम प्रूफ करना है और ए डी बराबर बी ई, ए डी बराबर बी ई ये हमें प्रूफ करना है। तो ये दो पॉइंट हमें क्या करना है, प्रूफ करना है, शो करना है। ठीक, तो चलिए सॉल्यूशन की ओर प्रस्थान करते हैं। सॉल्यूशन क्या है कि गिवन पार्ट हमने आपको बता दिया कि तीन चीजें हमारे पास गिवन है। कौन कौन सा, कि ए बी एक रेखाखंड है और पी मध्य बिंदु है। पी मध्य बिंदु है अर्थात कि ए पी बराबर बी पी, ये हमारे पास ये पहला पॉइंट हो गया यहाँ से। दूसरा पॉइंट क्या है कि जो बी ए डी है और ए बी सी ये दोनों एंगल क्या हैं आपस में बराबर हैं और एंगल ई पी ए बराबर है एंगल डी पी बी के, ठीक। तो ये पहला पॉइंट, ये दूसरा पॉइंट और ये तीसरा पॉइंट, तीन चीजें हमारे पास गिवन है। सिद्ध क्या क्या करना है कि ये दोनों ट्रायंगल को हमारे पास सर्वांगसम प्रूव करना है और इन दोनों साइड को क्या करना है, बराबर प्रूव करना है, ठीक। तो चलिए शुरू करते हैं। तो एंगल ई पी ए बराबर एंगल डी पी बी, ये क्या है, दोनों बराबर हैं, ये तो गिवन में ही है, ठीक। और समीकरण वन से जो हमारा समीकरण वन आया में दोनों पक्षों में ई पी डी जोड़े हैं, ई पी डी जो ई पी डी है एंगल ई पी डी, ये दोनों क्या हैं, दोनों में कॉमन है। जब जैसे पिछले क्वेश्चन में आपने देखा था उसी प्रकार जैसे ये और ये बराबर है, तो आप ये दोनों में यदि हम ये वाला एंगल ले लें, इस वाले पूरे एंगल को और इस वाले एंगल को, तो ये दोनों एंगल क्या हो जाएंगे, कॉमन हो जाएंगे। तो आप इस वजह से आप कह सकते हैं कि E P A plus E P D, E P A और ई पी डी अर्थात ये और ये, ये दोनों मिल जाएं और D P B, D P B अर्थात ये और ये मिल जाएं, तो क्या हो जाएगा कि एंगल डी पी ए अर्थात डी पी ए अर्थात ये पूरा angle triangle E B P, triangle E E B P, sorry जो angle E P B, E P B ये वाला एंगल अर्थात क्या कह सकते हैं कि जो हमारा ये, ये वाला एंगल इस वाले एंगल के क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएगा। यहाँ तक आपको समझ में आ गया। तो ये चीजें क्या है, ये चैप्टर में क्या है कि A B C B C D A B D मतलब अल्फाबेट का खेल है, इसलिए इस चीज को एकदम गौर से देखना है, आपका कंसंट्रेशन नहीं बिगड़ना चाहिए। नहीं बार बार भी आप वीडियो देखेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। बाकी ये भी क्ला-, ये, ये जो ये चैप्टर है ना बहुत सरल है, बहुत सरल, इससे सरल चैप्टर आप पूरे मैथ में नहीं पाएंगे, इतना आप ध्यान रखिए, ठीक। यदि आप ये कठिन लग रहा है तो फिर पूरा मैथ आपको कठिन लगेगा, ठीक। तो चलिए, तो पहला इक्वेशन क्या हो जाएगा, triangle D A P, triangle D A P ये वाला ट्रायंगल और triangle E B P, triangle E B P ये वाला ट्रायंगल, इन दोनों में ए पी बराबर बी पी दिया हुआ है, एंगल बी ए डी बराबर A B D A B E ये भी गिवन पार्ट है, और angle E D P A, D P A और angle E P B, E P B ये दोनों हमने इक्वेशन नंबर दो में प्रूफ कर दिया था। तो हमारे पास ये साइड हो गया, ये एंगल हो गया, ये एंगल हो गया। तो सर्वांग समता के दो नियम होते हैं, पहला होता है एस ए एस, दूसरा होता है ए एस ए। दो अभी तक हमने पढ़े हैं, होते बहुत सारे हैं लेकिन अभी तक हमने दो ही पढ़े हैं, तो इन्हीं दोनों का यूज करना है। तो आप देखिए कि हमारे पास मिला क्या क्या, दो एंगल मिले और एक साइड मिला। दो एंगल एक साइड वाला कौन सा है, ये वाला है ए एस ए। तो कह सकते हैं कि एंगल साइड एंगल सर्वांग समता नियम से ट्रायंगल डी ए पी सर्वांगसम हो जाएगा ट्रायंगल ई पी बी के, ई बी पी के, ठीक। तो जब दोनों ट्रायंगल सर्वांगसम हो गए तो आप कह सकते हैं कि ए डी बराबर बी पी क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा, अर्थात जो ए डी है A D B, B E के बराबर हो जाएगा, ठीक। तो उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर एट के साथ। तो उम्मीद करते हैं आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिए हो जाएंगे और वीडियो को लाइक कर दिए होंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
न्यू स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, बेल आइकन पर ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि सभी वीडियो के अपडेट आपको मिलते रहें।